पूर्वी दिल्ली के गीता कॉलोनी इलाके स्थित दिल्ली सरकार के चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय पर गंभीर आरोप लगा है। मेरठ के रहने वाले एक परिवार ने आरोप लगाया है कि 10 साल का बच्चा इलाज के लिए एम्बुलेंस में तड़पता रहा, लेकिन अस्पताल के डॉक्टरों ने इलाज नहीं की। बच्चे को भर्ती करने के लिए मोटी रकम मांगी गई। पीड़ित परिवार ने पूरे मामले की शिकायत पुलिस से की है। दरअसल मेरठ के रहने वाले दिलशाद का भांजा शाहीन कई दिनों से बीमार था। उसे तेज फीवर की शिकायत थी। मेरठ के प्राइवेट अस्पताल में इलाज के बाद भी जब शाहीन ठीक नहीं हुआ तो उसे रविवार रात तकरीबन आठ बजे परिजन लेकर चाचा नेहरू बाल चिकित्सालय पहुंचे। आरोप है कि पहले तो ये कहकर डॉक्टरों ने एडमिट करने से इनकार कर दिया कि शाहीन की उम्र 12 वर्ष से ज़्यादा है और चाचा नेहरू अस्पताल में 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों का इलाज किया जाता है। परिजनों ने जब बच्चे की उम्र 10 साल बताते हुए आधार कार्ड दिखाए तो सुरक्षा गार्ड ने बच्चे के एडमिशन के लिए दस हजार की डिमांड की। इस दौरान तकरीबन 40 मिनट बीत गए और शाहीन ने बिना इलाज के ही एम्बुलेंस में दम तोड़ दिया। नाराज परिजनों ने जब अस्पताल में विरोध जताया तो अस्पताल प्रशासन ने पुलिस बुला लिया। परिजनों ने पूरे मामले की पुलिस से शिकायत की है। परिजनों का कहना है कि दोषी डॉक्टरों पर कार्रवाई होनी चाहिए ताकि उनका बेटा तो चला गया, लेकिन कोई और बेटे का इलाज के बिना मौत नहीं हो।
मेरा भांजा था सर, मैं मेरठ से यहाँ लेके आया था इनको। इन्होंने देखा तक नहीं और वो एम्बुलेंस में ही उसने दम तोड़ दिया। वो चालीस मिनट तक एम्बुलेंस में लेटा रहा, मैं पेपर लेके अंदर गया, डॉक्टर ने पेपर रख लिया अपने पास। आ रहा हूँ आ रहा हूँ करके पहले तो कहने लगा इसकी एज ज़्यादा है, फिर आधार कार्ड दिखाया, वो दस साल का था। फिर कहला आ रहा हूँ आ रहा हूँ, उनने प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड भेज दिया, खुद नहीं आया डॉक्टर उठ के। प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड मुझे कह रहा है चलो कुछ खर्च कर लो, तुम्हारा करवा देता हूँ काम। मैं कहा भाई हराम का माल थोड़ी है हमारे पास जो हम कुछ खर्च करें। डॉक्टर आया तक नहीं, वो उसने वहीं दम तोड़ दिया।
करते हैं आज चलो हमारा तो चला गया हमारा चला गया कोई दिक्कत नहीं ऊपर वाला सब्र देगा।
डॉक्टर पे और सिक्योरिटी गार्ड पे कार्रवाई होनी चाहिए।
हमारा था हमारे अंदर इतनी क्षमता थी कि हमारे भाई के रैपटा ही मार दिया हमने बदतमीजी नहीं करी किस लिए कि और लोगों के भी बच्चे आए हुए हैं। ये जो डॉक्टर हैं ये कल को धरना या भाई उनसे बच ना सके बहाना बना दे।
हाँ बदतमीजी कर दी हमारी बहन के साथ।